कानपूर के रिलांस डिपो से डेजल लिखकर टैंकर पांदा सहर के इंद्रानगर इस्थित पैट्रोल पंपर आ रहा था पांदा बहराईज स्टेट हाईवे पर सहर से लगबग आठ किलोमेटर पहले सहर कुटवाली छेतर के मवाई गाउं के पास सामने से आ रहे तेज रफ्तार डंपर से टककर हो गई डंपर टैंकर के कैबिन के अंदर जाहुसा टैंकर चालक गोविन की घटना इस्थर पर ही मौत हो गई तथा क्लीनर खायल होकर दूर जाकी रहा पुलिस ने क्रेन की मदर से एक दूसरे में गुसेवानों को अलग किया और टैंकर चालक को साथ निकाला टैंकर चालक गोविन चिल्ला थाना चेतर के दोह तरह गाउं का रहने वाला था गायल क्लीनर सिर्फ करन जहरा गाउं का है डंपर को वहीं छोड़कर इसके चालक और क्लीनर फरार हो गए उधर हाथसी के सूचना पर परिजन और पेट्रोल पम के मालिक समीथ ग्रामेट पहुँच गए पेट्रोल पम पालिक ने घटना के तहरीर दी पेट्रोल पम पालिक वरत तहरीर देने से परिजन भड़क गए परिजनोंने सब पेट्रोल पम के सामने हाईवे पर रखकर जाम लगा दिया सूचना पर पुलिस छेत्रा दिकारे भी पहुच गए उन्होंने परिजनों को आशवाशन दिया कि उनकी तहरीर पर ही रिपोर्ट दर्श की जाएगी इसके अलावा अंतिम संस्कार के लिए पेट्रोल पम मालिक से 50,000 रुपए भी दिलवाए इसके बाद परिजन माने और जाम खोला करिब ठाई घंटे तक लगे जाम से वाहनचालक परिशान रहे मितक कोविंद के पतनी तीन पूत्र तता एक पूत्री बताई गई है पुलिस ने मित्चालक के शफ को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया बादा से समवादा था उमेश यादाव की रिपोर्ट बातों को मानना और पंप वालों ने 43,000 रूपया उनको क्रिया करम के लिए दिया है बाद में जो भी उसका इंस्वरेस क्लेम होगा उसको दिलवाया जाएगा और जाम जो है तदकाल पहुचने पर होने का लिए परजन F.I.R. की मान कर रहे थे क्या F.I.R. हो पहले से ही पंजिकित की जा चुकी है उसकी काफी भी उनको देती है